हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Gaur Classes पर। उम्मीद है कि आप सबकी बोर्ड की प्रिपरेशन बहुत अच्छे से चल रही होगी, लेकिन इसी बीच एक बड़ा अपडेट आया है सीयूटी के लिए कि कल शाम को ही सीयूटी ने अपना जो एनटीए है उसने अपना इन्फॉर्मेशन बुलेटिन जारी कर दिया है, जिसके थ्रू आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं और जिस भी आपको यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है, जिस कोर्स में एडमिशन लेना है, उसके लिए आप वहाँ पर फॉर्म फिल कर सकते हैं। पूरा प्रोसेस अभी हम डिस्कस करेंगे। ये पूरा का पूरा आप जो इन्फॉर्मेशन है ये आप एनटीए की वेबसाइट पर आप जाके देख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने इसकी पीडीएफ डाउनलोड की हुई है, तो उस पीडीएफ में आपको मैं बता देता हूँ कि सब कुछ क्या-क्या जो मेन मेन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो आप यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। उसके बाद जो बाकी डिटेल है वो आप अच्छे से इसको रीड कर लेंगे पूरे इसको, तो आपको पता चल जाएगा कि फॉर्म भरने से पहले अच्छे से रीड कर लें कि क्या-क्या आपके लिए इसमें ज़रूरी है। ये सारी वो यूनिवर्सिटीज़ हैं, सेंट्रल यूनिवर्सिटी जो कि सी बी एस से, एन टी ए से जुड़ चुकी हैं, यानी इन सारी यूनिवर्सिटीज़ में आप एडमिशन्स ले सकते हैं। तो ये पूरा उसके बाद इंडेक्स है, इस इंडेक्स में जो आपको देखना है, समझना है, तो डायरेक्टली आप यहाँ पर जा सकते हैं। ठीक है, ये पूरा इंडेक्स इन्होंने दिया हुआ है पीडीएफ में। उसके बाद यहाँ पर ये सबकी फुल फॉर्म दे रखी है। तो मेन जो आपके पास जो इसमें है ये समझने की चीज़ है कि आपको क्या-क्या डेट्स हैं, ये सारी डेट्स आप याद रखें ताकि आपकी कोई गलती ना हो और आप लेट ना हो। Online submission of application form, आपको ऑनलाइन सबमिशन करना है। 27 फेब से लेकर 26 मार्च तक का टाइम दिया हुआ है, अप टू 11:50 पीएम, यानी 26 मार्च अप टू 11:50 पीएम तक आप ये अपना एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हो। और ये सीयूटी का जो टेस्ट है will be conducted in 13 medium across India for admission into the undergraduate program in computer based test mode for all the central university and part-, participating university in India for the academic year 24-25. Last date of successful transaction of the fee through credit, debit card और नेट बैंकिंग, मतलब यहाँ पर इस डेट पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन कर लेना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद जब ये फीस की जो प्रक्रिया है, फीस का जो प्रोसेस है, ये आपको 26 मार्च अप टू 11:50 तक, 11:50 पीएम तक कंप्लीट कर लेना है। ठीक है, यानी अभी आप, अभी आप इसको रजिस्ट्रेशन करके छोड़ सकते हैं, लेकिन जब तक फीस आपकी सबमिट नहीं होगी तब तक वो आपका फाइनल सबमिशन नहीं माना जाएगा। करेक्शन एंड पर्टिकुलर्स, अगर उसके बाद आपको लगता है फीस सबमिट करने के बाद भी आपको लगता है कि कुछ चीज़ें आपको ठीक करनी है, कुछ आपने गलत भर दिया है, तो उसके लिए आपको टाइम मिलेगा 28 मार्च से लेकर 29 मार्च तक अप टू 11:50 पीएम तक का। इसमें आप जाके करेक्शन कर सकते हैं। Announcement of the city of examination, कहाँ पर आपका एग्जाम होगा ये थर्टीएथ अप्रैल के बाद आपको पता चलेगा। Downloading admit card from the NTA website the second week of May 2024।
डेट ऑफ एग्जामिनेशन अभी कोई एग्जैक्ट डेट नहीं आई है, एग्जैक्ट डेट आपके एडमिट कार्ड में ही आएगी, लेकिन ये पता है कि टेंटेटिव डेट जो है वो 15 मई से लेकर 31 मई 2024 तक है। Display of recorded response and answer की इसके बाद में बाद में आपको बताया जाएगा। वेबसाइट अगर आपको जो भी इंफॉर्मेशन आपको चेक करनी है ना CUET की, तो आप इस वेबसाइट पर जाके चेक कर सकते हैं। ठीक है, इधर उधर सोर्सेज में आपको भागने की ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ पर जाके सारी चेक कर सकते हैं W W N T A dot A C dot in. ठीक है, इसके आगे slash C U T dot U G ला लगा देंगे तो आप पर्टिकुलर CUET की पेज पर आ जाएंगे। Declaration of result on the N T A website thirtieth June twenty twenty four. Result, जो रिजल्ट है उसकी डेट भी अनाउंस कर दी है। तो बाकी सारी इन्फॉर्मेशन आप इसमें सब कुछ पढ़ लेंगे धीरे धीरे। यहाँ पर फीस की डिटेल आपको दे रखी है। अगर आप जनरल कैटेगरी में हैं और अगर आप तीन सब्जेक्ट चूज़ करते हैं तो आपको वन थाउजेंड रुपीज़ देनी है, और उसके बाद जितने एडिशनल सब्जेक्ट आप लोगे तो हर एक सब्जेक्ट के हिसाब से फोर हंड्रेड की आपको फ़ी पे करनी है। अगर ओबीसी कैटेगरी या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में आते हैं, ओबीसी, एनसीएल, ईडब्ल्यूएस, तो ये फीस आपकी यहाँ पर नाइन हंड्रेड होगी, इधर आपकी थ्री सेवेंटी फाइव है। अगर आप S C, S T, P W B D, third gender इस कैटेगरी में आते हैं तो फीस एट हंड्रेड यहाँ पर है, यहाँ पर थ्री फिफ्टी है। उसके बाद अगर सेंटर्स आउटसाइड इंडिया है तो फीस फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड है और एडिशनल सब्जेक्ट की वन थाउजेंड एट हंड्रेड फीस है। आप टोटल मिलाकर इसमें छः सब्जेक्ट चूज़ कर सकते हो मैक्सिमम। अभी आगे उसके बारे में डिटेल आपको मिल जाएगी। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, mode of the test. Mode of the test यानी जैसे हमने पिछले वीडियो के अंदर भी मैंने आपको बताया है कि इस बार एनटीए सोच रही है कि जो टेस्ट है उसको हाइब्रिड फॉर्म में कर दिया जाए, मतलब पेन पेपर टेस्ट भी कर दिया जाए। तो वही चीज़ यहाँ पर निकलकर सामने आई है और ये बात अब क्लियर हो गई है कि जो टेस्ट होगा आपका वो हाइब्रिड मोड में होगा, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट भी होगा और पेन पेपर टेस्ट भी होगा। और जैसे कि उम्मीद थी उन सब्जेक्ट्स में जिसमें नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ज़्यादा होते हैं वहाँ पर पेन पेपर टेस्ट लिया जाएगा, ताकि जो सेंटर्स हैं वो उसके लिए आपको बहुत दूर दूर ना जाना पड़े। और जो सीबीटी टेस्ट होगा वो उन सब्जेक्ट्स में होगा जो कम स्टूडेंट चूज करते हैं, जहां पर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कम होंगे वहां पर सीबीटी का ऑप्शन रखा जाएगा, लेकिन जहां पर ज़्यादा स्टूडेंट्स होंगे वहां पर आपको पेन पेपर टेस्ट ही देना होगा। ठीक है, टेस्ट का पैटर्न ऑब्जेक्टिव टाइप रहेगा जिसमें आपको चार ऑप्शंस मिलते हैं। मीडियम थर्टीन लैंग्वेजेस है जिनके थ्रू आप टेस्ट दे सकते हो। सिलेबस में जो लैंग्वेज सब्जेक्ट है, language to be tested through reading comprehension based on the different type of passages, factual, literary and narrative, domain subjects as per the class twelve syllabus only, यानी जो आपका क्लास ट्वेल्थ का सिलेबस है वही डोमेन सब्जेक्ट का सिलेबस रहेगा। फिर भी इसको और डिटेल में देखने के लिए आप CUET की जो वेबसाइट है उस पर अभी जा सकते हैं। अभी मैंने कल चेक किया था तो अभी सिलेबस उस पर अपलोड नहीं हुआ है, तो आप आज चेक कर सकते हैं। होपफुली आज आपको सिलेबस उस पर मिल जाएगा। जनरल टेस्ट का सिलेबस आपको यहाँ दे ही रखा है, general knowledge, current affairs, general mental ability, numerical ability, quantitative reasoning, और geometry, mensuration, logical, analytical reasoning, ये लास्ट ईयर वाला जो सिलेबस है सेम वही है। Registration will be online at this website. Registration आपको इसी वेबसाइट से करना है और किसी थर्ड वेबसाइट पर आपको जाने की, मतलब थर्ड पार्टी जो वेबसाइट्स होती हैं वहाँ पर जाने की ज़रूरत नहीं है। सीधा आप इस वेबसाइट पर जाइए, यहाँ पर जाके अपना रजिस्ट्रेशन कर दीजिए। क्वेश्चंस जो होंगे आपके पास 40 क्वेश्चंस होंगे, 50 क्वेश्चंस में से जो आपको अटेम्प्ट करने होंगे, और जो टाइम होगा टेस्ट का वो 45 मिनट्स का टाइम होगा। लेकिन कुछ सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जिसमें टाइम आपको 60 मिनट्स यानी 1 आवर का टाइम दिया जाएगा, जैसे accountancy, economics, physics, computer science, information practices, chemistry, mathematics या फिर applied mathematics and general test. इसमें जो ड्यूरेशन होगा 60 मिनट्स का होगा। बाकी सभी सब्जेक्ट्स के अंदर जो ड्यूरेशन है वो 45 मिनट्स का होगा। ठीक है, तो इसमें आपको यहाँ पर बता रखा है कि हाइब्रिड टेस्ट, अ, क्यों करना चाहती है सीयूटी, जो चर्चा चल ही रही थी कि बहुत दूर दूर सेंटर्स पड़ते हैं, रिमोट एरिया में जो स्टूडेंट्स होते हैं उनको काफ़ी दिक्कत आती है दूर दूर तक सेंटर जाने में। तो अब सेंटर आपके आसपास किसी स्कूल में या फिर किसी जो आपके आसपास यूनिवर्सिटी पड़ती है वहाँ पर पढ़ सकते हैं, या किसी स्कूल में पढ़ सकते हैं, प्राइवेट स्कूल में पढ़ सकते हैं, गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ सकते हैं। तो ऐसे आसपास इनके सेंटर्स आपको मिलेंगे। Candidates are requested to fill the application form very carefully. ध्यान से एप्लीकेशन फॉर्म अपना भरना है, सब कुछ चीज़ें पढ़ के समझ के फिर आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। और जो यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ है कि candidate should apply for the CUET through the online mode only. तो कभी ऑफलाइन के उसमें नहीं पढ़ना, कोई आपसे कहेगी मैं आपको ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन करा दूंगा, कुछ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ इसका रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन ही होगा और किसी उसमें नहीं होगा। किसी तरह के झांसे में किसी के ना आए कि हम आपका रजिस्ट्रेशन ऑफलाइन भी करा देंगे। यहाँ पर जो इंस्ट्रक्शंस हैं ये सारी आपको पढ़ लेनी है। ठीक है, ये पहले आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म है, follow the steps given below to apply online, registration form है। ये सारा डिटेल मतलब मैं यहाँ पर अभी डिस्कस पूरा ही नहीं कर रहा हूँ, आप ये सारी डिटेल पहले एक बार पढ़ के अच्छी तरह से पढ़ने के बाद फिर आप उसको अप्लाई करेंगे। ठीक है, ऐसा नहीं कि जल्दबाजी में आप अप्लाई कर दें। अप्लाई करने से पहले एक चीज़ ये रखना आप अपनी, the recent photograph should be either in the color or the black and white with 80% face, uh, face without mask, visible including ears against a white background. ये अपना एक फोटोग्राफ आप तैयार करके रखना। The scan photograph and signature should be in JPG, JPEG format, clearly legible. यानी जो आपका जो सिग्नेचर होगा वो भी आपको स्कैन करके रखना है। The size of the scan photograph should be between, size का भी ध्यान रखना है कि जो स्कैन फोटोग्राफ है आपका 10 KB से लेकर 200 KB तक के बीच में ही होना चाहिए। The size of the scan signature should be between, uh, 4 KB to 30 KB। ये सिग्नेचर का जो साइज है ये भी होना चाहिए, अगर आपका साइज इससे ज़्यादा होगा तो वो एक्सेप्ट नहीं करेगा सिस्टम में।
तो ये सारी ये फीस पेमेंट का आ गया आपके पास। तो मोटा मोटा बात यही है कि आपको आपकी जो डेट्स हैं इसमें 26 फरवरी से लेकर 27 फरवरी से लेकर 26 मार्च तक की डेट आपके पास है 11:50। जो भी डिटेल आप डालोगे वहाँ पर आपका करेक्ट ईमेल एड्रेस होना चाहिए, मोबाइल नंबर होना चाहिए, क्योंकि जो भी इन्फॉर्मेशन होगी, जो भी अपडेट्स होंगी वो आपको उसी मेल के थ्रू या उसी नंबर पर आपको मिलेंगी, इसलिए बिल्कुल करेक्ट आपको डालना चाहिए, ठीक है। Candidate are advised to visit the NTA website and check their emails regularly for the latest, latest update. तो काफ़ी लंबा चौड़ा ब्रोशर है। कोई अगर आपको हेल्प की दिक्कत हो तो आप यहाँ पर इस मेल आईडी पर आप लिख सकते हैं, या फिर जो कॉन्टैक्ट नंबर है, हालांकि जो पिछला एक्सपीरियंस है इन कॉन्टैक्ट नंबर पर जल्दी से कॉल लगता नहीं है, तो लेकिन आप मेल पर अपनी जो भी क्वेरी है वो आप छोड़ सकते हो, आपको रिस्पॉन्स एनटीए की तरफ से ज़रूर मिलेगा, ठीक है। इसलिए कोई भी क्वेरी हो, लेकिन आप ये पूरा पढ़ लोगे तो आपको कोई क्वेरी वैसे बचेगी नहीं, फिर भी कुछ पूछना हो तो आप वहाँ पर, या कोई भी आपका कंसर्न हो तो उस पर आप मेल कर सकते हो। ये सारी इंस्ट्रक्शन है, आप एग्जाम हॉल में क्या लेके जा सकते हो, क्या लेके नहीं जा सकते हो, ठीक है। ये पूरा अब इसके बारे में डिटेल है, बहुत लंबा चौड़ा ये पीडीएफ है। जब भी आपको टाइम लगे ज़रूर टाइम निकाल के इसको एक बार पढ़ लेना, एक बार गो थ्रू कर लेंगे तो जो भी चीज़ होगी उसको आप अंडरलाइन कर लेना कि ये चीज़ें आपको ज़रूरी है, और जब फॉर्म आप फिल करोगे तो उन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। मोटा मोटा बात यह है कि आपको ट्वेंटी सेवन फेब से स्टार्ट हो चुका है इसका रजिस्ट्रेशन, और ट्वेंटी सिक्स फेब तक आपको, ट्वेंटी सिक्स मार्च तक इलेवन फिफ्टी तक आपको करना है। फीस भी आपको ट्वेंटी सिक्स मार्च तक फिल कर देनी है। उसके बाद ट्वेंटी एट, ट्वेंटी नाइन को आपको करेक्शन का मौका मिलेगा, कोई गलती आप करते हो तो वहाँ पर उस गलती को जाके ठीक कर सकते हो। और बाद का जो प्रोसेस है वो आपके पास अपडेट्स आती रहेंगी कि आपका एडमिट कार्ड आपको कब मिलेगा, सेंटर्स के बारे में आपको कब बताया जाएगा, वो अपडेट्स आपको रेगुलरली आपके मेल पर या फ़ोन नंबर पर या सीयूईटी की वेबसाइट पर वो आपको मिलती रहेंगी। तो इस फॉर्म को अच्छे से केयर, अच्छे से भरना, फॉर्म आप अभी भर के रख सकते हो। बाकी जिस यूनिवर्सिटी को आप टारगेट कर रहे हो उस यूनिवर्सिटी का जो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन है वो आप ज़रूर चेक कर लेना कि उस जो पर्टिकुलर कोर्स में आप एडमिशन लेना चाहते हो उसके लिए आपको क्या-क्या सब्जेक्ट्स लेने चाहिए। आप टोटल मिलाकर छः सब्जेक्ट्स ले सकते हो, डोमेन सब्जेक्ट्स ले सकते हो, ठीक है, मतलब दो लैंग्वेज ले सकते हो, डोमेन सब्जेक्ट ले सकते हो, या फिर जनरल टेस्ट ले सकते हो। ऐसे कर सकते हो दो लैंग्वेज और तीन डोमेन और एक जनरल टेस्ट। तो वो जो भी आप कोर्स फिल करना चाहते हो उसके हिसाब से आपको देखना पड़ेगा। अगर आप ड्यू में किसी पर्टिकुलर कोर्स के लिए टारगेट कर रहे हो तो उस पर्टिकुलर कोर्स के लिए जो ड्यू की रिक्वायरमेंट है वो आपको देखनी पड़ेगी कि जैसे इकोनॉमिक्स ऑनर्स है उसमें जाने के लिए आपको इंग्लिश की रिक्वायरमेंट है, मैथ्स की रिक्वायरमेंट है, अकाउंट्स की रिक्वायरमेंट है, तो जो डोमेन सब्जेक्ट उसकी रिक्वायरमेंट है वो आपको वहाँ पर फिल करने पड़ेंगे अगर आप इकोनॉमिक्स ऑनर्स में एडमिशन लेना चाहते हो तो।
ठीक है, जनरल टेस्ट आप ज़्यादातर यूनि-, कई यूनिवर्सिटीज़ होती हैं जो किसी पर्टिकुलर कोर्स के लिए जनरल टेस्ट को भी कंसिडर करती हैं, तो आप जनरल टेस्ट का ऑप्शन भी अपने साथ रख सकते हैं अपने ऑप्शंस वाइड करने के लिए। यानी आप टोटल छः सब्जेक्ट्स का एग्जाम दे सकते हो और आपको छः सब्जेक्ट्स का एग्जाम मेरे ख्याल देना चाहिए ताकि आपके जो ऑप्शंस हैं वो ज़्यादा वाइड हो जाएं। तो फिर भी आप जो पर्टिकुलर यूनिवर्सिटीज़ है उनको आप ज़रूर चेक करो कि उसमें आपको एडमिशन क्राइटेरिया के लिए क्या आपको दिया गया है। ठीक है, तो होपफुली ये इन्फॉर्मेशन आप लोग थोड़ा ध्यान से इसको अच्छे से पढ़ लेंगे। पढ़ने के बाद अगर कोई डाउट आपके दिमाग में होता है, अगर कुछ आपको पूछना है तो आप मुझे भी कमेंट कर सकते हैं। और साथ में मैं बता दूं कि जो CUET का कंटेंट है अप्लाइड मैथमेटिक्स का और जनरल टेस्ट का, वो हमारा जो नया चैनल है उसके ऊपर आपको अवेलेबल होगा, सारा कंटेंट अवेलेबल होगा, आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है अप्लाइड मैथमेटिक्स और जनरल टेस्ट के लिए। जो हमारा नया चैनल है उसको मैं थोड़ा सा आपको दिखा दूँ एक बार। तो आप नए चैनल के लिए आप सर्च कर देंगे Gaur classes, Gaur classes CUET, ठीक है, ऐसे आप सर्च करेंगे तो आपको जो चैनल है हमारा वो मिल जाएगा। ठीक है, ये तो हमारा मेन चैनल है। ठीक है, ये मेन चैनल है। वैसे चैनल का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो उसके लिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो ये है Gaur Classes CUET। ठीक है, ये नया चैनल है जिस पर आपको CUET का सारा कंटेंट अवेलेबल होगा। इसको आप सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, बेल आइकन को प्रेस करके रखें ताकि जो भी अपडेट्स आपको लगातार इसमें आनी है वो सारी आपको लगातार मिलती रहें। कुछ वीडियोस हम ऑलरेडी इसमें प्रोवाइड कर चुके हैं जनरल टेस्ट की। ठीक है, अभी ज़्यादा वीडियोस यहाँ पर प्रोवाइड नहीं करेंगे क्योंकि अभी आप लोग सीबीएसई की प्रिपरेशन में बिजी हो, लेकिन जैसे वो ख़त्म होंगे आपके एग्जाम तो उसके बाद इस चैनल पर आपको ढेर सारा कंटेंट मिलेगा। आपको किसी भी तरह की अप्लाइड मैथमेटिक्स के लिए या जनरल टेस्ट के लिए बिल्कुल भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, आपको पूरा का पूरा कंटेंट अवेलेबल कराया जाएगा और श्योर, बिल्कुल श्योर किया जाएगा कि आप इसमें अच्छे से अच्छे मार्क्स लेकर आएँ। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks to all of you.